हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Bhushan Science यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। सब्जेक्ट है आपका NUTRITION एंड डाइटेटिक्स, है ना। तो यहाँ पर हम जो है NUTRITION के सब्जेक्ट को देख रहे हैं। इसमें आपका जो सब्जेक्ट है, जो आपका सेमेस्टर है वो है सेकेंड सेमेस्टर। आपके baba Farid university of health science से ये सारे क्वेश्चंस हम देख रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यानी baba Farid university of health science के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्योंकि बच्चों में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है कि किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। तो इन सब कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम आ गए हैं, आपका कंफ्यूजन को दूर करने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेकर, जिन्हें पढ़ने के बाद आप बहुत बहुत अच्छे मार्क्स से पास हो जाएंगे। लेकिन मेरा कहना ये है आपको पूरा सब्जेक्ट यानी पूरा होल सिलेबस कवर अप करना चाहिए। इनफैक्ट अगर नहीं हो पाया तो फिर हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तरफ जा सकते हैं, है ना। चलिए, तो यूनिट फर्स्ट, यूनिट फर्स्ट में आपका डिफाइन ऑफ NUTRITION, यानी यहाँ पर आपको NUTRITION को डिफाइन करना है, ठीक है। डेफिनेशंस ऑफ NUTRITION है, टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स है, किस किस टाइप्स के न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसके बारे में आपको बताना है। आपका macro versus micro, macro in the sense जो बड़े वाले न्यूट्रिशन साइज में बड़े होते हैं, माइक्रो मतलब छोटे न्यूट्रिएंट्स, है ना। तो इसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। उसके बाद है third question, role of nurses in nutrition maintaining health. तो यहाँ पर रोल के बारे में बताना है कि नर्स का क्या रोल है NUTRITION मेंटेनिंग हेल्थ, ओके, इसके बारे में यहाँ पर डिस्कस करना है। तो ये थोड़ा सा आपको फोर मार्क्स के क्वेश्चन में आ सकता है। इसके बाद है factor affecting food and nutrition, कौन कौन से फैक्टर है जो अफेक्ट करते हैं फूड एंड NUTRITION को, इसके बारे में यहाँ पर आपको डिस्कस करना है। ओके, चलिए अब हम चलते हैं यूनिट सेकंड की तरफ। कौन कौन से यूनिट है इसमें? ओके, तो यहाँ पर यूनिट सेकंड में है आपका बेसल मेटाबॉलिक रेट बीएमआर के बारे में बताना है, factor affecting BMR and function and dietary source of carbohydrates. तो ये आपका यूनिट सेकंड से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इतने क्वेश्चंस आपके इंपॉर्टेंट है इसमें। ओके, और भी है, चलिए देखते हैं और क्या क्या इंपॉर्टेंट है। तो आपका यूनिट थ्री आ गया। यूनिट थ्री में function, sources and RDA recommend dietary allowance of proteins, है ना, प्रोटीन्स के बारे में फंक्शन, सोर्स और एंड आरडीए के बारे में बताना है। इसके बाद है यूनिट फोर, जिसमें आपको कैलोरी वैल्यू के बारे में यहाँ पे डिस्कस करना है, ठीक है। चलिए इसके बाद यूनिट सेवन की बात आ गई है। यूनिट सेवन में जो इंपॉर्टेंट है वो है बैलेंस डाइट, जिसका डेफिनेशंस, उसके प्रिंसिपल्स और उनके स्टेप्स के बारे में यहाँ पर आपको बताना है। बैलेंस डाइट के प्रिंसिपल्स, स्टेप्स और डेफिनेशंस। ओके, इसके बाद है आरडीए। आरडीए में डेफिनेशंस क्या है और उसके लिमिटेशंस क्या है, इसके बारे में डिस्कस करना है। उसके बाद है मील प्लानिंग, जिसमें मील प्लानिंग क्या होता है उसके डिफाइन करना है और उसके प्रिंसिपल्स के बारे में बताना है। ओके, उसके बाद आता है आपका यूनिट एट। यूनिट एट में जो है आपका NUTRITION डेफिशिएंसी डिसऑर्डर, यानी कि NUTRITION डेफिशिएंसी से कौन कौन से डिसऑर्डर होते हैं, उसमें आपका सबसे जो ज़्यादा देखने को मिलता है पीईएम, जो कि है प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन, इसके बारे में आपको डिस्कस करना है। और चाइल्डहुड ओबेसिटी, ये क्या होता है, इसके बारे में आपको यहाँ पर डिस्कस करना है। ओके, अब बात करते हैं यूनिट नाइन की। यूनिट नाइन में थेरेप्यूटिक डाइट, थेराप्यूटिक डाइट क्या है, डेफिनेशंस, ऑब्जेक्टिव और उसका रोल क्या है। अगर कोई बच्चा बीमार हो गया तो हम क्या करते हैं, थेराप्यूटिक डाइट देते हैं, या कोई भी पर्सन बीमार हुआ तो उसे थेराप्यूटिक डाइट देते हैं। थेराप्यूटिक इन द सेंस होता है आपका ट्रीटमेंट रिगार्डिंग होता है। क्लियर। अब बात करते हैं diet management for specific condition. Cardiovascular disease के टाइम पे कैसा डाइट मैनेज करेंगे, ओबेसिटी के लिए कैसा डाइट मैनेज करेंगे, डीएम के लिए यानी डायबिटीज मेलाइटस और हेपेटाइटिक डिसऑर्डर, इन सब बीमारियों के लिए आप कैसा डाइट मैनेज करेंगे। ओके, चलिए अब यूनिट टेन की बात करते हैं। इसमें आपका कुकिंग मेथड, कुकिंग मेथड के क्या एडवांटेजेस हैं, किस किस टाइप्स के होते हैं और क्या इसके डिसएडवांटेजेस हैं, ये आपको यहाँ पर बताना होगा। चलिए अब नेक्स्ट है आपका measures to prevent nutritional loss during preparations, है ना। इसके बारे में कौन कौन से मेजर्स है उसके बारे में आपको बताना है, सेफ फूड हैंडलिंग के बारे में बताना है और फूड अडल्ट्रेशंस के बारे में भी यहाँ पर आपको डिस्कस करना होगा क्योंकि ये सब इंपॉर्टेंट है। ओके, चलिए अब इलेवेंथ यूनिट जो है वो क्या है आपका मेथड ऑफ न्यूट्रिशनल असेसमेंट। क्या क्या मेथड है आपके न्यूट्रिशनल असेसमेंट का। ओके, न्यूट्रिशनल एजुकेशन पर्पस क्या है उसका, प्रिंसिपल्स और मेथड, ये भी आपके इंपॉर्टेंट है इलेवेंथ यूनिट में। अब बात करते हैं यूनिट ट्वेल्व की। तो यूनिट ट्वेल्व में है आपका नेशनल न्यूट्रिशनल प्रोग्राम, जिसमें इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस, जिसे हम क्या बोलते हैं बच्चों, आईसीडीएस, है ना। इसके बारे में आपको शॉर्ट नोट्स देना है। इसके बाद एनीमिया मुक्त भारत, सॉरी एनीमिया मुक्त भारत, ओके, एनीमिया मुक्त भारत के बारे में बताना है, national iodine deficiency disorder control के बारे में बताना है और ये जो उसका प्रोग्राम है उसके बारे में आपको डिस्कस करना है। इसके बाद है यूनिट थर्टीन, थर्टीन में है आपका five keys to safe, safe जो फूड है उसके बाद बारे में आपको यहाँ पर डिस्कस करना है, ठीक है। उसके बाद है food safety regulatory measures in India, relevant act कौन सा है इसके बारे में आपको रेलिवेंट एक्ट है जो है उसके बारे में आपको यहाँ पर डिस्कस करना होगा, ठीक है। Role of food handler in food borne disease, तो यहाँ पर फूड हैंडलर जो है उनका क्या रोल रहेगा अगर फूड बॉर्न डिजीज हो रहा है उस कंडीशन में, क्लियर। तो ये था आपका यूनिट थर्टीन तक के important questions. I hope important questions से आपको बहुत मदद मिलेगी, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम पढ़ रहे हैं। चलिए तो आप बहुत अच्छे से एग्जाम दीजिएगा, बहुत अच्छा आंसर लिखिए। इसके साथ ही हम अलविदा लेते हैं, अलविदा लेते हैं। जब आपका क्वेश्चन हो जाएगा, क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने के लिए हम फिर से आपसे मिलेंगे। Okay, thank you class.